पिंटू बोला, गोलू, आप क्या करते हो? गोलू बोला, भाई, मैं तो पाइलट हूँ. पिंटू बोला, अच्छा, कौन सी एरलाइस में पाइलट है आप? गोलू बोला, अरे, मैं घर की साधियों में ड्रोन उड़ाता हूँ. इसे सुनकर, पिंटू हस पड़ा. पती बोले, क्या तुम्हें पता है कि गाने में इतनी ताकत होती है कि पानी भी गरम हो जाता है? पत्नी बोली, हाँ, हाँ, जरूर, अब तुम ही सोच लो, अगर तुम्हारा गाना सुनकर, मेरा खून खावल सकता है, तो फिर पानी क्यों नहीं? मैडम बोली, तुम इतनी देर से इसकुल क्यों आये हो? बच्चा बोला, ममी पापा लड़ रहे थे? मैडम बोली, वो लड़ रहे थे, तो तुम क्यों देर से आये? बच्चा बोला, मैडम, मेरा एक जूता ममी के पास, और दुसरा जूता पापा के पास था. एक दोस्त ने दूसरे दोस्त को खाने पर बुलाया, जब दूसरा दोस्त उसके घर गया, तो देखा ताला लगा था, और लिखा था, मैंने तुमको बेवकूफ बनाया. दूसरे दोस्त ने भी होस्यारी दिखाई और नीचे लिख दिया, मैं तो नहीं आया. एक धोल वाला सादी में धोल बजा रहा था, उसके धोल के दोनों तरफ महिला की फोटो थी, यह देखकर एक बुजुर्ग ने कहा, लगता है तुम सुन्दरता के पुजारी हो. धोल वाला बोला, दादा जी, पुजारी जैसी कोई बात नहीं है, एक तरफ मेरी सास का फोटो है, और दूसरी तरफ मेरी पतनी का, घर पर तो मौका मिलता नहीं, इसलिए यहाँ देख दनादन कूट देता हूँ. महात्मा बोले, तुम्हारी सास में सराब की ऐसी बद्बू आती है, कि तुम्हें स्वर्ग और नरक में जगह नहीं मिलेगी. सराबी बोला, मगर मरने के बाद मैं अपनी सास यहीं छोड़ जाऊंगा. साइब से बाद मिलेगी जचे नहीं मिलेगी.